तो नमस्ते। आ, आज चार पाँच दिन हो गए हैं ऑनरेबल कोर्ट का आदेश आए हुए। जिन जिन राज्यों को अंतरिम रिलीफ के लिए नोटिस हुए हैं और मामले में काउंटर एफिडेविट और जवाब देने के लिए नोटिस हुए हैं, उन पांचों राज्यों को सबसे पहले तो यह एक सुझाव रहेगा या आप निर्देश मान लें कि आप अपने अपने स्टेट के जो एजुकेशन डिपार्टमेंट हैं वहाँ जाइए और उनसे बात कीजिए, और हो सके तो जो कोर्ट का जो वीडियो है जो मेरे इस चैनल पर भी है और अन्य प्लेटफॉर्मों पर भी है, आप वहाँ दिखाइए और बताइए कि जो ये जजमेंट आया था किस परिप्रेक्ष्य में आया था, जिसको सभी राज्यों ने गलत तरह से समझा और जिस कारण से आप लोगों को इतनी समस्या हुई, लाखों रुपए आप लोगों ने इधर उधर ख़राब किए, बर्बाद किए, इसका जिम्मेदार आपका स्टेट ही था। मैं ये अपने इस इसलिए अपने लिए वो सॉरी अपने उससे नहीं कह रहा हूँ मैं, ये कोर्ट ने ही कहा है, माननीय जस्टिस ने ही कहा है कि मेरा जो आदेश था इन सर्विस के लिए तो था ही नहीं, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए था। दूसरा, अगली सुनवाई होने के लिए अब चार सप्ताह से भी कम समय बचा है। हमने पहले आपको चार सप्ताह का समय दिया था, अब मैं उसे घटा करके तीन सप्ताह करता हूँ, क्योंकि एक सप्ताह मैं आप लोगों के बीच लाइव नहीं रहूँगा और ना ही कोई आपको अपडेट दे पाऊँगा। आ, उसका मेन कारण ये है कि हमें जो अभी तैयारी है जो अभी तक हम करते आए हैं उसको और मतलब समझते होंगे कि और थोड़ा सा डीपली जा कर के करना है, क्या करना है, कैसे करना है, वो सब चीज़ें हैं। बहुत कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ पे हम बोल भी नहीं पाते हैं और ना बोल पाएंगे। तो मैंने आपको एक एक जिम्मेदारी दे रखी थी कि अपने अपने स्टेट में जो फंडिंग की जो प्रक्रिया है उसको तेज़ कीजिए। हालांकि मुझे संज्ञान में लाया गया है कि किन्हीं किन्हीं राज्यों में कुछ ऐसे लोग हैं जो फंडिंग में व्यवधान डाल रहे हैं, तरह तरह से लोगों को गुमराह कर रहे हैं।
तो उनकी बातों को ध्यान में ना रखते हुए अपनी मंजिल की तरफ चलिए, अपनी लकीर को बड़ा कीजिए, ना कि दूसरे लकीर को देखिए। जब आपकी लकीर आगे निकल जाएगी तो दूसरी लकीर अपने आप छोटी हो जाएगी। ये मेरे गुरु ने भी सिखाया था कि हमें दूसरी लकीर को काट छाँट करने की जगह अपनी लकीर पे ध्यान देना चाहिए। तो आप अपने मन, अपने लकीर पे ध्यान दीजिए। खास करके जो मिसलेनियस एप्लीकेशन में जो पिटिशनर बन के आए हैं वो तो खास करके समझें, वो किसी के बातों में गुमराह ना हो। कहीं आपको कोई दिक्कत आती है तो इस समय आपको लीड मनदीप सिंह कालरा कर रहे हैं, आप उनसे फ़ोन कीजिए, मुझे फ़ोन कीजिए, हम बताएंगे आपको। हमसे आप संतुष्ट ना हो तो ही आप किसी से संपर्क करें। खास करके जो मिसलेनियस एप्लीकेशन में राज्य आए हैं। इसके साथ ही कुछ लोगों का ये भी मैं देख रहा था कमेंट यूट्यूब वगैरह वगैरह जो भी मेरे पास लिंक लोग भेज रहे हैं उसमें देख रहा हूँ, वो कुछ लोग कह रहे हैं कि इसका फ़ायदा सभी को मिलेगा। नहीं, इसका फ़ायदा सभी को नहीं मिलेगा। जो मिसलेनियस एप्लीकेशन में आए हैं, जो डायरेक्शन जिनके लिए हुए हैं उन्हीं को मिलेगा। जब तक रिव्यू में कोई डायरेक्शन नहीं होता तब तक ऑल ओवर इंडिया यह लागू नहीं होगा। रिव्यू में डायरेक्शन होने के लिए समय लगेगा और उसी से हम बचने के लिए उत्तराखंड से मिसलेनियस एप्लीकेशन ले जा रहे हैं, ताकि जो अन्य पांच राज्यों को जो आदेश मिले हैं वो हमें भी जारी हो जाएं। और रिव्यू में जब अंतिम फैसला आएगा तो देखा जाएगा वो कितना समय लगेगा, उससे कोई वो नहीं है। हालांकि हमारे एआर की तरफ से भी बताया गया है कि उसमें समय लग सकता है, तो तत्काल में और अंतरिम राहत ज़रूरी है। एक बार हमारी आउटकम ज्वाइनिंग हो गई तो हम केस को सालों साल चला सकते हैं। अगर आउटकम हमारी ज्वाइनिंग नहीं होती तो अपनी जेब से हम ज़्यादा अब इस केस को नहीं चला पाएंगे। आप लोगों को भी काफ़ी लोगों ने भ्रमित करके काफ़ी पैसा इधर उधर कर दिया है, तो आप लोग भी पैसा कहाँ से देंगे। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि कम से कम दो तीन हेयरिंग के लिए तो आप आ, आ, पैसा अरेंज करिए ही करिए, चाहे जैसे भी करना पड़े आपको करना ही पड़ेगा। और जो मैंने अमाउंट बताया था दस आ, जो भी था, मैं यहाँ बोलना शायद कम्युनिटी गाइडलाइन का उल्लंघन होगा। जो भी अमाउंट मैंने ट्वीट किया हुआ है उसको फॉलो फॉलो अप कीजिए आप लोग, और वो ज़रूरी है मेरे लिए। आ, मैं अपने लिए नहीं बता रहा हूँ, ये आपके भविष्य के लिए बता रहा हूँ। हाँ, उसी में मेरा भविष्य भी छुपा हुआ है। हालांकि हमने अपने उत्तराखंड में ज़िले वाइज टीम का गठन कर दिया है जो कि तत्काल प्रभाव से कार्यरत है। और इसके साथ ही ज़िले वाइज विभिन्न लोगों को कुछ विशेष काम भी दे दिए गए हैं जो अपने काम में लगे हुए हैं। उनको साफ इस स्पष्ट निर्देश दिया गया है कि आप किसी के प्रति टीका टिप्पणी और छीटाकशी ना करें, अपने काम पे ध्यान दें। जो कहता है जिसको जो करना है वो करने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हमको इस केस को जितनी जल्दी हो सके इसमें कोई ना कोई अंतरिम रिलीफ लेकर के अपना अपनी अपनी स्टेट में ज्वाइनिंग लेकर के और आगे केस को लड़, लड़ना है और ईमानदारी से लड़ना है। इसके लिए भी खास ध्यान रखें, जो स्टेट भी फंड कलेक्ट कर रहे हैं वो अपने स्टेट के जो भी आपके साथ सहयोगी है उनको स्टेटमेंट अपने प्राइवेसी का पालन करते हुए दिखाएं।
सेंट्रल लेवल पे हम स्टेटमेंट जारी करते रहते हैं। सत्ताईस तारीख को जैसी सुनवाई हुई थी, जैसा कि मैंने वादा किया था वैसे ही मैंने स्टेटमेंट जारी कर दिया था। विभिन्न चैनलों को, किन्हीं किन्हीं चैनलों को जो महत्वपूर्ण है उनको दिया गया है। एक सौ छियानवे पेज का स्टेटमेंट था आईसीआईसीआई बैंक का। दूसरा बैंक आज भी अभी भी फ्रीज है, छुट्टियों की वजह से शायद नहीं खुल पाया है, शायद आज खुल जाए। जैसे उसका अनफ्रीज होता है उसका भी स्टेटमेंट आपको दे दिया जाएगा। वन पॉइंट सिक्स फाइव उसमें वन पॉइंट सिक्स फाइव लाख उसमें बैलेंस है, जिसमें से one point three three zero lakh का अभी यू आर का उधार है, वो जाना है। तो संगठन के अकाउंट में समझ लीजिए करीब बीस से पच्चीस हज़ार ही हैं इस समय। और कभी कोई ये ना ध्यान रखे कि संगठन के पास पैसा होगा, अमाउंट नहीं दिखा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरी बात पे अगर यकीन करते हैं तो ठीक है, और अगर आप नहीं करते हैं तो मैं उसके लिए जवाबदेह शायद नहीं हूँ। तो लाइव आने का ये पर्पज़ था कि आप लोग अपने अपने स्टेट में कम से कम जो भी आप काम कर रहे हैं थोड़ा सा लगन से कीजिए, तल्लीनता से कीजिए। ये मत सोचिए कि अंतरिम रिलीफ मिल गया तो अब विश्वनाथ जी देख लेंगे और हम बाद में वो कर लेंगे, ऐसा नहीं हो पाएगा। अगली बार जो सुनवाई होगी तो जो वकील की सीनियर की जो संख्या होगी वो तीन से चार होनी है, क्योंकि रिव्यू भी लगने जा रहा है अगली बार। और इसके साथ भी हमारा ट्रांसफ़र पिटिशन भी है, हमें उस पर भी ध्यान देना है। इसको उसको ऐसे छोड़ नहीं देना है, क्योंकि हम चले ही वहीं से थे, हमारी सीढ़ी भी पहली वही थी, तो हम उसको भी नहीं छोड़ेंगे। उस पर भी टीम वर्क हो रहा है। उत्तर प्रदेश में जो आदर्श जी है उन्होंने उसके लिए टीम का गठन कर लिया है कि कैसे इसको सॉर्ट आउट करना है। तो इस तरह से अब सबको अपनी अपनी जिम्मेदारी लेनी है, नॉट ओनली विश्वनाथ, सबको अपनी अपनी जिम्मेदारी लेनी है, तभी यह काम अधिक तेज़ी से और अधिक अच्छे से संपन्न हो पाएगा। तो ज़्यादा कुछ है नहीं मेरे पास कहने के लिए। ये पाँच सात मिनट का जो भी वीडियो है ये इसलिए है कि आप लोगों को सूचना मिले कि सभी स्टेट वाइड फंड का कलेक्शन करें। जो लोग भी स्टेट एडमिन से नाखुश हैं, जैसा कि होता है, अमूमन होता ही है, वो संगठन का अकाउंट क्यूआर कोड जारी है, आप सीधे उसमें बैलेंस दे सकते हैं। आ, एक सवाल और आया था कि कौन से राज्य में कौन लीड कर रहा है, बता देता हूँ। जो मेरे पास पांच राज्य का मिसलिनियस एप्लीकेशन आया हुआ है उसमें बताता हूँ मैं। सबसे पहले मैं उत्तराखंड के छोड़ दीजिए, उत्तराखंड का तो नहीं गया है, उत्तर प्रदेश का भी नहीं है। बिहार से दीपक हैं, उनका नाम पूरा शायद दीपक जो भी है वो जानते होंगे, विख्यात आदमी हैं दीपक जी, तो बिहार से दीपक जी हैं। असम से विश्वनाथ जी और उनका दूसरा नाम मैं याद नहीं आ रहा है, मैं याद आएगा तो बताता हूँ। एक विश्वनाथ जी हैं असम, सॉरी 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 असम नहीं, बंगाल से, डब्ल्यू बी से विश्वनाथ जी हैं और तरुण जी हैं, तरुण मांझी, बंगाल से विश्वनाथ जी, तरुण मांझी, असम से मृगेन जी और उनकी टीम, पंजाब से राजकुमार जी और रमन जी, और उड़ीसा से, उड़ीसा की टीम में जो लीड कर रहे थे वो थोड़ा सा बता रहे हैं हमारी संख्या कम है, कम लोग सेलेक्ट हुए हैं, तो थोड़ा वहाँ कुछ प्रॉब्लम सी आ रही है। तो अगर उड़ीसा से कोई संगठन कोई फंड की वो कर रहा है तो खुद मुझे फ़ोन कर ले कि इस टीम इसको मैं लीड कर रहा हूँ। और अगर अदरवाइज वहाँ कोई नहीं मिलता तो उड़ीसा का फंड सीधे डायरेक्ट अकाउंट में आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। अब कौन सा राज्य बच गया? एक दो तीन चार पाँच हो गए, पांचों राज्य हो गए। तो आप अपने स्टेट में इन लोगों से संपर्क करें, और अगर आपका इनसे संपर्क नहीं हो पाता है तो मेरा नंबर तो सार्वजनिक है ही, आप मुझे सीधे कॉल करें या मैसेज करें। कॉल से थोड़ा सा बचें, मैसेज करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आपको जो भी ज़रूरी सुझाव या जवाब होगा वो दे दिया जाएगा। और इसके अतिरिक्त जो मिसलिनियस एप्लीकेशन में आना चाह रहे हैं वो आप लोगों को हम पंद्रह दिन का समय दे रहे हैं। पंद्रह दिन के पहले पहले आप अपने डॉक्यूमेंट्स अगर वगैरह रेडी करके अगर हमें दे देते हैं तो हम उसको फाइल करवा देंगे। पंद्रह दिन के बाद हम उसमें कोई वर्क नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पंद्रह दिन के बाद वो हमारा भी थोड़ा सा बिजी शेड्यूल हो जाएगा इन्हीं सब कार्यों को लेकर के, तो इसीलिए आप लोगों को पंद्रह दिन का समय दिया गया है। बाकी सभी से यही अनुरोध रहेगा, सभी से ये अनुरोध रहेगा कि इस वीडियो को सभी स्टेट तक पहुंचा दीजिए, ताकि वे अवेयर हो सकें कि हमें अपने कर्तव्यों के प्रति कितना सजग रहना है। सभी को नमस्कार, धन्यवाद।